जिस प्रकार से आप देख रहे होंगे कि चर्चा हो रही है शहर में कि नौ नगर सेवकों के ऊपर किसी भी वक्त जो है कार्रवाई हो सकती है, उनके पद जो है रद्द हो सकते हैं। ऐसे में भाजपा के द्वारा जो है इसके काफ़ी जो है सोशल मीडिया में भी बातें चल रही तो आखिरकार क्या होगा अगर ऐसा होता है तो? क्योंकि अगर नौ नगर सेवकों के पद एक साथ जाते हैं तो कहीं ना कहीं जनता को जो है नुकसान होगा, क्योंकि वार्ड के नगर सेवक अगर होंगे नहीं तो विकास कार्य कैसे होगा। बहरहाल विकास कार्य तो शहर में थमा सा नजर आता है, लेकिन इसने और समस्या जो है बढ़ा दी है इस सवाल ने कि नौ नगर सेवकों के ऊपर कभी भी कार्रवाई हो सकती है और पद जा सकते हैं। आ, क्या कहना है आपका निकम जी, जिस तरीके से जो कि हालात चल रहे हैं, आ, जो कि बात की जा रही है कि नौ नगर सेवकों को जो है पद रद्द किया जाए, नोटिस भी जारी किया गया, कोंकण विभाग में जो सुनवाई भी होनी है, तो किस तरीके से इस पूरी चीज़ को देखते हैं?
देखिए, मैंने भी सोशल मीडिया पर भारतीय जनता पार्टी के जो जिला अध्यक्ष है जमनू पुरस्वानी जी का स्टेटमेंट सुना है कि नौ नगर सेवकों को नोटिस आई है और विभागीय आयुक्त के पास में आने वाली 24 तारीख को पेश होना है। जब हम उल्हासनगर को भारतीय जनता पार्टी मुक्त करना चाह रहे थे और यहाँ से उनकी महानगर पालिका में जो गोल्डन गैंग के माध्यम से उल्हासनगर शहर को लूट खसोट कर रहे थे, वो लूट खसोट में शहरवासियों को बचाने के लिए ओमी कलानी जी ने ऐतिहासिक निर्णय लिया कि हमको भारतीय जनता पार्टी के महापौर को हटाकर एक अच्छी सरकार इस कारपोरेशन को देनी है, एक अच्छा महापौर कारपोरेशन को देना है। तो महापौर शिवसेना के आशान जी और आरपीआई के उप महापौर भगवान भालेराव जी, ऐसे अच्छे हमने महापौर और उप महापौर देने का काम किया, अच्छी सरकार बिठाने का काम किया। तो इनको लग रहा है कि हम डर जाएंगे जब ये सब चीज़ें हम कर रहे थे। तो ओमी कलानी जी के और हम सभी नगर सेवकों को ध्यान था कि ये सब प्रक्रिया को हमको सामने जाना है, सब फेस करना है और हम डरने की कोई बात नहीं, हम कोई भी एक व्यक्ति नहीं डर रहे हैं। आने वाले 24 तारीख को ओमी कलानी जी अपना वक्त पर, ओमी कलानी जी को आदत है कि जब जब भी वक्त पर, समय पर वो जवाब देते हैं और समय पर आने वाले दिनों में ओमी कलानी जी एक अच्छा ऐसा जवाब, एक करारा जवाब भारतीय जनता पार्टी को देंगे।
अच्छा, ये तो बात हो गई कि आने वाले समय में जिस तरीके से आप कर रहे हैं कि चैलेंज करेंगे हम जो है नगर सेवक पद जो रद्द ना हो, इस पर भी बात की जाएगी। लेकिन अगर ऐसा हो जाता तो वहाँ की जनता को जो है काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। एक और आरोप जो है लगा रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के जमनू पुरस्वानी जी, उनका कहना है कि ये कि शहर में दहशतगर्दी मचा रखी है टीओके ने और काफ़ी जो है गुंडागर्दी बढ़ते जा रही है, शहर में लॉ एंड ऑर्डर बिगड़ते जा रहा है। और ये बात कहीं ना कहीं हम पार्टी का नाम नहीं लेते, क्योंकि देखिए शहर में जो आजकल देख रहे होंगे कि युवा कहीं ना कहीं काफ़ी जो है नशे में पड़ रहे हैं और शहर में वाकई में गुंडागर्दी काफ़ी हो चुकी है, आए दिन जो है हमले हो रहे हैं, मारपीट हो रही है। तो इसको किस तरीके से देखते हैं, जो कि भारतीय जनता पार्टी का कहना है कि ये जो है जो सत्ता में बैठी हुई पार्टी है टीओके, उनके जो है कार्यकर्ता सबसे ज़्यादा इन्वॉल्व रहते हैं इसमें।
देखिए, हमारे जो कार्यकर्ता है उल्हासनगर शहर हित के लिए, फिर वो आंदोलन हो, वो मोर्चे हो, उसके माध्यम से काम करते आए, ना कि गुंडागर्दी करते आए। पर ये जमनू पुरस्वानी का कहना बरोबर है कि उल्हासनगर शहर में गुंडागर्दी बढ़ चुकी है। अब यही लोग थे जो छः महीना पहले जब उल्हासनगर की विधानसभा की चुनाव हुए थे, तभी आमदार कुमार आयलानी और जमनू पुरस्वानी लोगों से और व्यापारियों से अपील कर रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी के आमदार कुमार आयलानी को जिताने के लिए जिताओ और उल्हासनगर सुरक्षित रहेगा। आप देख सकते हो कि छः महीने के अंदर क्राइम रेट बढ़ चुका है और हमारी शहर का आमदार उल्हासनगर के अंदर बैठा हुआ है, कुछ उस सवालों का जवाब विधानसभा के अंदर उठा नहीं पा रहा है, सरकार के पास नहीं जा पा रहा है, जो उल्हासनगर शहर को सुरक्षित नहीं रख सकता। इसके पहले जो विधायक थी ज्योति कलानी जी, छोटे छोटे बातों को लेकर, छोटे छोटे मुद्दों को लेकर महाराष्ट्र के विधानसभा में आवाज़ उठाते आए हैं। और आज उल्हासनगर की परिस्थिति क्या है? उल्हासनगर में न व्यापारी सुरक्षित है, न हमारी महिलाएँ सुरक्षित है, न हमारे समाज के हर विभिन्न समाज के लोग यहाँ पर सुरक्षित नहीं है। असुरक्षित उल्हासनगर हो चुका है, क्राइम सिटी उल्हासनगर बन चुकी है। और मैं खास करके बात कहूँ कि गोल मैदान जहाँ पर आमदार का जनसंपर्क कार्यालय और घर भी वहीं पर है, तो जहाँ पर गोल मैदान ये अपराधियों का अड्डा बन चुका है। इन्होंने वादा किया था छः महीना पहले जमनू पुरस्वानी और कुमार आयलानी ने कि हम उल्हासनगर शहर को सुरक्षा देंगे। कहाँ गई सुरक्षा? कहाँ गई व्यापारियों की सुरक्षा? व्यापारियों की सुरक्षा ये कालानी कर सकते हैं। हमको जितनी ताकत है ओमी कलानी जी को उल्हासनगर के व्यापारियों को सुरक्षा देना, उल्हासनगर के नागरिकों को सुरक्षा देना, जब हम इस शहर के विधायक थे किस तरीके से हम सुरक्षा देते दे, दे रहे थे। आप क्राइम का ग्राफ देखोगे तो जब विधायक ज्योति कलानी जी तभी के क्राइम का ग्राफ देखेंगे और अभी का क्राइम का ग्राफ देखेंगे तो व्यापारियों को खुलेआम हथौड़े से मारा जा रहा है, उनकी टांगों को मारा जा रहा है, कौन इनकी आवाज उठाएगा? उल्हासनगर के अंदर खुलेआम रात को गाड़ी जलाई जा रही है गोल मैदान पर, कौन उनकी आवाज उठाएगा? उल्हासनगर के अंदर महिला असुरक्षित हो चुकी है, कौन उनकी आवाज उठाएगा? विधायक सौ प्रतिशत फेल जा रहे हैं और सौ प्रतिशत व्यापारियों की सुरक्षा और उल्हासनगर की आम जनता की सुरक्षा नहीं कर पा रहे।
निकम जी, ये भी बात गौर करने वाली है कि चलो आमदार हैं, आमदार का जो है जो है एक बनता है कि वो भी शहर में लॉ एंड ऑर्डर को देखे, लेकिन सत्ता में जो है अभी सत्ता जो बदली है, शिवसेना एनसीपी है, टीओके, तो इनकी भी जिम्मेदारी बनती है कि शहर में लॉ एंड ऑर्डर को रोक जो है बरकरार रखा जाए। अगर इसी तरीके से हम एक दूसरे पर आरोप लगाते रहेंगे कि उनके आमदार हैं तो इस तरीके से हो रहा है हमारा समय तो, लेकिन समय में दोनों ही है, अगर आमदार उनका है तो सत्ता में भी महानगर पालिका में आप हैं। चलो ठीक है, आने वाले समय में जो है देखना है कि किस तरीके से जो है बदलाव हो पाएगा, शहर में गुंडागर्दी किस तरीके से कम होगी। विकास की तर की बात हमेशा मैं अक्सर करते आ रहा हूँ, विकास शहर में ना के बरोबर है, लेकिन हर कोई वादे करते हैं कि शहर में हम विकास करेंगे। अभी निधियों की यदि बात करें तो एक और महानगर पालिका में आयुक्त साहब ने जो है नगर सेवकों की निधि पे रोक लगा दी है, जिसके वजह से ये भी कहते हैं जब भी सवाल पूछो कि विकास करें तो कहते हैं कि निधि नहीं हो पा रही है पास, जिसकी वजह से विकास नहीं हो रहा है। लेकिन वहीं एक और ये देखने को मिलता है कि जो टेंडर्स होते हैं महानगर पालिका जो कि करोड़ों में निकालती है, एंथनी की भी यदि बात करें तो, और अभी जो डेमोलेशंस होंगे जो कि सारी उसमें मशीनरीज लगेगी, इनके ऊपर खर्चा होता है, करोड़ों में खर्चा होता है, लेकिन लाखों की निधि नहीं पास हो रही है। तो कहीं ना कहीं प्रशासन, जनप्रतिनिधि और पूरी तरीके से जो यूएमसी है वो कहीं ना कहीं जो है इन सब चीज़ों में अटक के रह गई है, तर्क में रह गई है, जिसकी वजह से नागरिकों को खामियाजा भुगतना पड़ रहा है।
देखिए, नगर सेवक निधि देने की जो बात है वो शिवसेना के नगर सेवक, आरपीआई के उप महापौर और हम सब एक डेलीगेशन लेकर कमिश्नर साहब के पास गए थे कि नगर सेवकों को निधि देनी चाहिए, उनके वार्ड का विकास होना चाहिए। और उसके मद्देनज़र रखकर ओमी कलानी जी, भगवान भालेराव जी और अरुण आशान जी, राजेंद्र चौधरी जी, बोडारे जी, ये सभी एक शिष्टमंडल लेकर हम गए थे। और कमिश्नर ने बहुत अच्छा एक वो किया कि सभी नगर सेवकों को 11-11 लाख रुपए की निधि देने का काम यहाँ पर उन्होंने किया है। और 11-11 लाख रुपए की निधि से नगर सेवकों के विकास, उनके वार्डों में विकास होगा। पर अब बात रह गई कि विकास की। उल्हासनगर के जो कमिश्नर है वो बहुत अच्छे हैं, नॉन करप्ट है, वो करप्शन रोकना चाहते हैं। वो चोरों को और गोल्डन गैंग के जो उल्हासनगर के मनमाना कारोबार है, उन्होंने जब से वो आए तब से वो रोक रखी है। पर आप देखोगे कि अब स्टैंडिंग के अंदर स्टैंडिंग चेयरमैन जो है राजेश वदरिया, उन्होंने जो उनकी जो जिस तरीके से मनमाना कारोबार उल्हासनगर में चलाते जा रहे हैं, एक तरफ उल्हासनगर शहर के अंदर तिजोरी नहीं, तिजोरी में पैसे नहीं है, दूसरी तरफ शहर की गोल्डन गैंग उल्हासनगर में सक्रिय हो चुकी है। आप देखोगे कि अभी स्टैंडिंग में प्रस्ताव आया है कि एंथोनी जो ठेकेदार है, जो पहले हमारे शहर के कचरा उठाता था, उसको क्या तीन से चार पाँच करोड़ रुपए ऐसे कुछ देने का प्रस्ताव आया है। एक तरफ हमारे शहर में पैसे नहीं है, हमारे शहर की तिजोरी खाली है, और दूसरी तरफ उसको पाँच, तीन से पाँच करोड़ रुपया देना वो कितपत वाजिब है। तो ये गोल्डन गैंग उल्हासनगर को लूट रही है। कुछ नगर सेवक है भारतीय जनता पार्टी के, वो लूटना चाहते हैं, वो लूट खसोट करना चाहते हैं शहरवासियों से। दूसरी तरफ आप देखोगे कि राजेश वदरिया जी उल्हासनगर में अपील कर रहे हैं कि रेगुलाइजेशन के लिए फॉर्म भरो, हम भी अपील कर रहे हैं कि रेगुलाइजेशन के लिए फॉर्म भरो। जो दंड है, जो ज़्यादा दंड सरकार ने लगाया है, उस दंड को कम करने के लिए विधायक, पूर्व विधायक ज्योति कलानी जी, ओमी कलानी जी और शिवसेना के अनेक नगर सेवकों को लेकर महापौर के साथ हम शिष्टमंडल लेकर सरकार के तरफ गुहार लगाने वाले हैं कि कम दंड किया जाए और हमारे शहर को रेगुलाइज किया जाए। एक तरफ कहते हैं कि रेगुलाइज करो और दूसरी तरफ स्टैंडिंग में प्रस्ताव आ रहा है कि धोखादायक बिल्डिंगों को तोड़ने के लिए, मशीनरी खरीदने के लिए लाखों करोड़ों रुपए मशीनरी लाने के लिए काम कर रहे हैं। तो ये, ये गोल्डन गैंग उल्हासनगर में सक्रिय हो चुकी है। इस गोल्डन गैंग को पराजय करने के लिए आने वाले मनपा के चुनाव में मैं दावे के साथ कहता हूं कि ओमी कलानी जी की अध्यक्षता में हम चुनाव लड़ेंगे और गोल्डन गैंग का एक भी सदस्य उल्हासनगर महानगर पालिका में नहीं चुन कर आएगा। जनता इनको नकारेगी और उल्हासनगर में एक सुशिक्षित, एक अच्छी सरकार देगी।
निकम जी, काफ़ी मुश्किल होगा ये आने वाला चुनाव जो होगा, पैनल था, वार्ड हो जाएगा, आखिर कब जाके ये सब चीज़ें रुकेगी? फंडिंग होना, जहाँ पे होनी चाहिए वहाँ पे फंडिंग को नहीं रखना, लेकिन जहाँ पे ज़रूरत नहीं है वहाँ पे करोड़ों रुपए खर्च कर देना। नागरिक जो है ड्रेनेज की समस्या से पंद्रह सालों से जूझ रहे हैं, शहर के शौचालयों की हालत ख़राब है, लेकिन राजनीति में जो एक दूसरे पर आरोप लगते आ रहे हैं, तो कहाँ जाके ये चीज़ें रुकेगी? कहीं ना कहीं जनता तो जागरूक होगी, क्योंकि आने वाले समय में आप देख सकते हैं कि इस चुनाव में भी आपने देखा था कि मतदान जो है साढ़े तीन चार बजे तक काफ़ी कम हुए थे, काफ़ी कम प्रतिशत मतदान थे, अचानक से जो मतदान बढ़े थे, शाम के समय में रिजल्ट में भी परिवर्तन हो गया था। तो ये चुनाव जो होंगे नगर पालिका के, तो वहाँ पे कहीं ना कहीं जनता जो है शहर की जो कि त्रस्त है, वो कहीं ना कहीं निर्णय लेने में कहीं ना कहीं सक्षम रहेगी। क्या लगता है आपको, कहाँ चीज़ें रुकेगी ये?
देखिए, जब भारतीय जनता पार्टी के उल्हासनगर में सरकार बनी थी, हम भी उनके साथी थे, हम भी गठबंधन का एक पार्ट थे, तो तब के जो सीएम साहब थे हमारे देवेंद्र फडणवीस जी, उन्होंने बहुत बड़े बड़े वादे किए कि उल्हासनगर को 130 करोड़ आ गए, 100 150 करोड़ आ गए, एक रुपया अभी तक सरकार ने उल्हासनगर को दिया नहीं है। ये सरकार ने गुमराह किया है उल्हासनगर के लिए, सरकार ने कुछ भी काम नहीं किया और न निकम्मी सरकार पिछली साबित हुई थी। ये सरकार से हमारी आशा है, हम सरकार के पास जाएंगे रेगुलराइजेशन का मुद्दा लेकर। हम जो पंचम कलानी जी जब महापौर थी तभी उल्हासनगर की प्रमुख पांच सड़कों को एमएमआरडी के माध्यम से हमने पास करवा के आए हैं। वो टेंडर प्रोसेस में जल्द वो सड़कें का काम, सीमेंट कंक्रीट की सड़क काम करने का काम चालू करेंगे। जब हमारी विधायक ज्योति कलानी जी थे तब शासकीय भवन हो, फिर आईटीआई कॉलेज हो, ऐसे बड़े बड़े प्रोजेक्ट हम लेकर आए थे। पर अब जो है वो बहुत रुका सा काम लग रहा है। विधायक जो है वो कुछ काम नहीं कर पा रहे, उनको समझ में नहीं आ रही, उनकी मानसिक स्थिति मुझे बरोबर नहीं दिख रही है। तो मेरा एक ऐसा सुझाव है शहरवासियों को कि एक अच्छा, एक सुशिक्षित, एक अच्छी नई टीम को इस बार मौका देना चाहिए और ओमी कलानी के माध्यम से एक अच्छी सरकार हम उल्हासनगर महानगर पालिका में आने वाले चुनाव में बैठूंगा। और दावे के साथ कहता हूं कि जमनू पुरस्वानी अब तक के सबसे अपशकुन जो जिला अध्यक्ष है वो जमनू पुरस्वानी होंगे। इनके अध्यक्षता में भारतीय जनता पार्टी के सिर्फ और सिर्फ पांच सीटें उल्हासनगर में आएगी और भाजपा मुक्त उल्हासनगर बनाने के लिए हमने संकल्पना ली है। जल्द से जल्द वो आने वाले मनपा चुनाव में हम काम करेंगे।